बच्चों ये देखिए यहाँ पे कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड दे रखा है नाइन्टी थाउजेंड और आपको दो केसेस दे रखे हैं। पहले केस में कहा है gross profit is twenty five percent on cost और दूसरे केस में कहा है gross profit is twenty five percent on R F O. तो एक में तो वो कॉस्ट का ट्वेंटी फाइव परसेंट है और दूसरे केस में वो रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन का ट्वेंटी फाइव परसेंट है। तो दोनों केस में ग्रॉस प्रॉफिट कैसे कैलकुलेट करेंगे आ, बिना आर एफ ओ को जाने, सिर्फ सी ओ जी एस से, तो देख लीजिए बच्चों। केस वन में हमने ट्वेंटी फाइव बाई हंड्रेड लिखा है क्योंकि परसेंटेज कॉस्ट पे ही है तो कोई चेंज नहीं किया। ट्वेंटी फाइव ऊपर हंड्रेड नीचे इंटू नाइन्टी थाउजेंड जो कि बाईस पाँच सौ आया। केस टू में देखिए क्योंकि परसेंटेज जो है वो सेल्स पे था लेकिन हमें कॉस्ट पे निकालना है तो हमने फॉर्मूला बना दिया twenty five upon one twenty sorry seventy five. ठीक है बच्चों, और इससे निकल कर आया थर्टी थाउजेंड। फॉर्मूला मेनली ये यूज़ किया मैंने, देख लीजिए बच्चों।